हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम CDS 2015 के फर्स्ट पेपर के क्वेश्चन करेंगे जो कि हमारे एग्जाम में पूछे गए हैं। शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है। टेन ए प्लस बी की वैल्यू आपको दे रखी है रूट थ्री, टेन ए की वैल्यू दे रखी है वन, तो टेन ए माइनस बी की वैल्यू आपसे पूछी गई है क्या होगी। तो टेन की वैल्यू रूट थ्री कब होती है? जब ये एंगल सिक्सटी डिग्री हो। इसका मतलब ए प्लस बी की वैल्यू आ गई सिक्सटी डिग्री आ गई। टेन की वैल्यू वन कब होती है? जब ए की वैल्यू फोर्टी फाइव डिग्री हो। ए की वैल्यू आ गई फोर्टी फाइव डिग्री। ए फोर्टी फाइव है, ए प्लस बी सिक्सटी है, यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि बी की वैल्यू पंद्रह डिग्री आएगी। और मुझे टेन ए माइनस बी की वैल्यू पूछी गई है, टेन ए माइनस बी की वैल्यू, तो टेन के अंदर आ जाएगा ए माइनस बी, मतलब टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू पूछी गई है और टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू आपके पास होती है one upon root three. C option आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा। पहले क्वेश्चन के बाद दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा दूसरा क्वेश्चन कुछ ऐसा है। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है देखते हैं। Cos A equal to tan B है, cos B equal to tan C है और cos C is equal to tan A है। साइन ए की वैल्यू पूछी गई है क्या होगी। तो आपको यहाँ पर तीन बातें दे रखी है। Cos A is equal to tan B, पहली चीज तो ये। दूसरा आपको यहाँ पर गिवन है cos B is equal to tan C. इसी तरीके से आपके पास एक तीसरी कंडीशन और है, cos C equal to tan A. तो क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेंथी जा सकता है, लेकिन क्वेश्चन के अंदर कोई मुश्किल बात नहीं है। छोटा सा कंसेप्ट आप अलजबरा के अलजबरा के तरीके से अपने इस क्वेश्चन को करेंगे तो आप थोड़ा सा बस ध्यान में रखें, आपके पास क्वेश्चन ये बिल्कुल आसान रहेगा। साइन ए की वैल्यू मुझे फाइंड करनी है तो बार बार मुझे ए एंगल देखने को मिलेगा, तो साइन ए को मैंने एक्स मान लिया, साइन बी को मैंने यहाँ पर वाई मान लिया और साइन सी भी रास्ते में आएगा और साइन सी को मैंने जेड मान लिया। तो पहली इक्वेशन ये जो आपके पास है इसमें आपको एक्स और वाई दिखेंगे बस, क्योंकि ए और बी है। ये दो दूसरी इक्वेशन है, इसमें आपको वाई और जेड दिखेंगे। और सेम इसी तरीके से जो तीसरी इक्वेशन होएगी इसमें मुझे जेड और एक्स दिखेंगे। पहली इक्वेशन एक्स और वाई में आएगी, दूसरी इक्वेशन y और z में आएगी, तीसरी इक्वेशन z और x में आएगी, और मुझे आंसर चाहिए x का, x की वैल्यू चाहिए। तो मैं पहली इक्वेशन से, ये जो पहली इक्वेशन x और y में होगी, इसमें से y की वैल्यू निकाल कर यहाँ पुट कर दूंगा, फिर इसमें से z की वैल्यू निकाल कर यहाँ पुट कर दूंगा, तो पूरी इक्वेशन मेरे पास x की फॉर्म में आ जाएगी और मेरे पास आंसर आ जाएगा। जो ये बात मैंने यहाँ पर ऊपर लिखी है, बस यही इस पूरे क्वेश्चन का सार है। तो आप इस बात को अच्छे समझ लें कि पहली इक्वेशन x और y की फॉर्म में आएगी, वहाँ से y की वैल्यू निकाल कर सेकंड इक्वेशन में रखेंगे। दूसरी इक्वेशन y और z की फॉर्म में आएगी, वहाँ से z की वैल्यू निकाल कर फर्स्ट इक्वेशन या थर्ड इक्वेशन में रख देंगे और आंसर आ जाएगा। चलो पहली इक्वेशन से शुरू करते हैं। तो कोस ए को लिख सकता हूँ मैं अंडर रूट के अंदर one minus sine square A, क्योंकि one minus sine square theta होता है कोस स्क्वायर थीटा, उसका रूट आ जाए कोस थीटा। टेन बी, इसको मैं लिख सकता हूँ sine B upon cos B, upon में कोस बी आना था, कोस बी को दोबारा मैंने साइन में भी लिख लिया one minus sine square B. अब साइन ए की जगह एक्स पुट कर दो, साइन बी की जगह वाई पुट कर दो, तो one minus x square equal to sine B जो कि वाई है अपॉन में आ जाएगा root one minus y square. आप देख सकते हैं पहली इक्वेशन एक्स और वाई की फॉर्म में आई है। दोनों साइड जब मैं होल स्क्वायर करूंगा तो मुझे कुछ ऐसी इक्वेशन देखने को मिल रही है। यहाँ पर इसको थोड़ा सा one minus x square is equal to y upon one minus y square, कुछ ऐसा आ गया। तो जिस तरीके से पहली इक्वेशन एक्स और वाई की फॉर्म में आई है, सेम इसी तरीके से दूसरी इक्वेशन वाई और जेड की फॉर्म में आएगी। ऊपर भी वाई का स्क्वायर आएगा क्योंकि हमने होल स्क्वायर किया है। सेम इसी तरीके से दूसरी इक्वेशन आपकी कुछ ऐसी बनेगी क्योंकि ये वाई और जेड की फॉर्म में आएगी, बिल्कुल इसी तरीके की। और सेम इसी तरीके से अगर मैं तीसरी इक्वेशन की ओर जाना चाहूँ कि मेरी तीसरी equation cos C equal to tan A से आ रही है, cos C is equal to tan A से आएगी, तो सेम उसी सिमेट्री से ये इक्वेशन बननी चाहिए one minus z square, one minus z square is equal to x square upon one minus x square. तो ये तीन बिल्कुल एक जैसी इक्वेशंस आ जाएगी। पहली इक्वेशन एक्स और वाई की फॉर्म में है, दूसरी इक्वेशन वाई और जेड की फॉर्म में है, तीसरी इक्वेशन एक्स और जेड की फॉर्म में है। मुझे बस यहाँ से वाई स्क्वायर की वैल्यू निकाल कर यहाँ पुट करनी है और फिर इस इक्वेशन से जेड स्क्वायर की वैल्यू निकाल कर तीसरी इक्वेशन में पुट करनी है। चलो यहाँ से अपने वैल्यू निकालने की ओर चलते हैं, वाई स्क्वायर की वैल्यू निकालते हैं।
वाई स्क्वायर की वैल्यू निकालते हैं। तो मैंने दोनों साइड उल्टा कर दिया, one upon one minus x square is equal to one minus y square upon y square. अलग अलग डिवाइड कर दिया तो one minus x square equal to ये बनेगा one upon y square minus one. ये वन दूसरी साइड जाकर ऐड हो जाएगा और जब ये दूसरी साइड जाकर ऐड होएगा तो ये बनेगा one upon one minus x square plus one, और यहाँ से वन अपॉन वाई स्क्वायर की वैल्यू आ रही है one plus one minus x square upon one minus x square. और जब मैं दोनों साइड रेसिप्रोकल कर दूंगा तो मैं देखूंगा कि वाई स्क्वायर की वैल्यू मेरे पास आ रही है one minus x square upon two minus x square. ये मेरे पास वाई स्क्वायर की वैल्यू आ गई, वाई स्क्वायर की वैल्यू, और यही मुझे चाहिए थी। वाई स्क्वायर की वैल्यू जो है वो मुझे एक्स की फॉर्म में चाहिए थी, जो कि मैंने निकाल लिया। तो नीचे का स्पेस थोड़ा सा काम में लेने के लिए मैंने जो थोड़ा सा नीचे लिखा है उसको साफ करने के लिए उसको एक बार ऊपर लिख दिया, ये लो। तो पहली इक्वेशन ने अपना काम कर दिया है, y की वैल्यू निकाल ली है x की फॉर्म में। अब ये जो y की वैल्यू है ये उठाकर मैं दूसरी इक्वेशन में यहाँ पर पुट कर रहा हूँ। तो one minus one minus x square upon two minus x square is equal to z square upon one minus z square. इसको जब मैं एलसीएम लेकर सोल्व करूंगा तो two minus x square minus one plus x square upon two minus x square is equal to z square upon one minus z square. दोनों साइड रेसिप्रोकल करूंगा, two minus x square, x square से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो ऊपर आपके पास सिर्फ और सिर्फ बचेगा टू माइनस वन, वन बचेगा, रेसिप्रोकल कर दिया था, इज इक्वल टू, इधर भी रेसिप्रोकल करेंगे तो ये मेरे पास आएगा one minus z square upon z square. इसको जब मैं अलग अलग डिवाइड करता हूं तो मैं देखता हूं कि मुझे कुछ ऐसा मिलता है, ये वन इधर आकर ऐड हो जाएगा और वन अपॉन जेड स्क्वायर की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी थ्री माइनस एक्स स्क्वायर। अब ये जो वैल्यू आई है ये वन अपॉन जेड स्क्वायर की वैल्यू आई है, वन अपॉन जेड स्क्वायर की, पर मुझे तो जेड स्क्वायर चाहिए, तो यहां से मेरे पास जो जेड स्क्वायर की वैल्यू आएगी वो आ जाएगी one upon three minus x square. ये मेरे पास जेड स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी। और जिस तरीके से यहाँ पर वाई स्क्वायर की वैल्यू को मैंने आगे काम में लिया, सेम उसी तरीके से इस जेड स्क्वायर की वैल्यू को मैं आगे काम में लूंगा कि जेड स्क्वायर की वैल्यू है one upon three minus x square, ये यहाँ पुट कर देता हूँ। तो जेड स्क्वायर की जगह वैल्यू पुट कर दी one upon three minus x square. और अब आप देख सकते हैं सारी की सारी इक्वेशन आपकी एक्स की फॉर्म में आ गई है और इसी एक्स की हमें वैल्यू फाइंड करनी है।
तो जब मैं यहाँ एलसीएम लूँगा तो three minus x square minus one upon three minus x square आ गया, is equal to x square upon one minus x square, कुछ ऐसा था। दोनों साइड रेसिप्रोकल कर दें एक बार, चलो रेसिप्रोकल नहीं करते, इसको एक बार ऐसे ही पड़ा रहने देते हैं, क्योंकि अब मुझे रेसिप्रोकल करने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं लग रही, क्योंकि सारा एक ही वेरिएबल की फॉर्म में आ गया है। बस इसको अपने को सिंप्लीफाई करके x की वैल्यू निकालनी है। कंपोनेंट और डिविडेंडो की ओर भी जा सकते हैं, नहीं तो क्रॉस मल्टीप्लाई की ओर भी जा सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं रहेगा। यहाँ से वन से इसको मल्टीप्लाई किया two minus x square, minus x square से मल्टीप्लाई किया तो माइनस का two x square plus x की पावर फोर, इधर भी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो three x square minus x की पावर फोर, कुछ ऐसा आ गया। और यहाँ से आपके पास x की पावर फोर आएगा जो कि ट्वाइस हो जाएगा। ये थ्री एक्स स्क्वायर इधर आकर माइनस का तीन हाई और तीन इधर और आ जाएगा तो माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा और कांस्टेंट मेरे पास टू बचेगा। टू से डिवाइड करने पर मैं देखता हूँ कि इस तरीके से ये मेरे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है जो कि एक्स स्क्वायर में क्वाड्रेटिक है, ना कि एक्स में। जहां पर एक्स आना चाहिए था वहां एक्स स्क्वायर आ गया। ये मेरे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। पूरी इक्वेशन को मैंने दो से डिवाइड कर दिया। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट निकालने का तरीका आपको पता ही है, x square is equal to minus का बी प्लस माइनस रूट में b square minus four a c upon two a, ये आ गई। अब एक्स स्क्वायर की वैल्यू आपके पास यहाँ पर आ रही है three plus minus root five by two. अब इस देख लेते हैं यहाँ पर प्लस लें या माइनस लें। अगर मैं यहाँ पर प्लस का साइन लेता हूँ तो थ्री प्लस, अब रूट फाइव की वैल्यू दो से बड़ी होती है, अब दो से बड़ी वैल्यू में तीन ऐड करूंगा तो ओवरऑल पाँच से बड़ी वैल्यू आएगी, और पाँच से बड़ी वैल्यू में जब दो का डिवाइड करूंगा तो मेरा आंसर ढाई से बड़ा आएगा। लेकिन एक्स स्क्वायर जो है वो तो साइन स्क्वायर है और साइन की वैल्यू कभी एक से बड़ी हो नहीं सकती। इसका मतलब मैं प्लस का साइन जो है वो नहीं ले सकता, प्लस का साइन मैं नहीं ले सकता। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू आपके पास आ जाएगी three minus root five by two. ये साइन स्क्वायर ए की वैल्यू आई है, ये एक्स स्क्वायर की वैल्यू आई है, लेकिन मुझे तो एक्स की वैल्यू चाहिए, तो ऊपर मुझे परफेक्ट स्क्वायर बनाना पड़ेगा। ऊपर परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए रूट के साथ मेरे को टू चाहिए होता है ताकि ये टू ए बी वाली टर्म बने। तो ऊपर नीचे मैंने दो से मल्टीप्लाई कर दिया। ऊपर नीचे जब मैंने दो से मल्टीप्लाई किया तो कुछ ऐसा आया। अब आप देख सकते हैं दो नंबर बताएं जिनका सम तो आए छः और उनका प्रोडक्ट आए पाँच, वो दो नंबर होते हैं पाँच और एक, पाँच और एक। तो मैं पाँच लिखूंगा, एक लिखूंगा, अलग अलग रूट लगाऊंगा और बीच में माइनस है तो माइनस का साइन लगा दूंगा, और अपॉन में मेरे पास है ये आपके पास इसका होल स्क्वायर बन जाएगा, अपॉन में है फोर।
और ये वैल्यू एक्स स्क्वायर की आ गई। आप रूट फाइव माइनस वन का होल स्क्वायर करके, होल स्क्वायर करके देख लें, आपको यही चीज़ मिलेगी। अब दोनों साइड अंडर रूट कर देंगे तो एक्स की वैल्यू आपके पास आएगी root five minus one by four का रूट आ जाएगा टू। ये एक्स की वैल्यू है और एक्स ही हमारा जो है वो साइन ए था। तो यहाँ से आपके पास साइन ए की वैल्यू आ गई है under root five minus one upon two. ये आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर है root five minus one by two. और मैं आप यहाँ पर आपको थोड़ी सी आपके नॉलेज के लिए बता दूं कि साइन अठारह डिग्री की वैल्यू जो होती है वो होती है root five minus one by four होती है। और अगर दोनों साइड दो से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो ये जो वैल्यू आपके पास आई है root five minus one by two, ये वैल्यू, ये आपका आंसर जो है वो ट्वाइस ऑफ साइन अठारह डिग्री के इक्वल है। लेकिन साइन अठारह डिग्री की वैल्यू हमारे सिलेबस में नहीं है, तो आपको, आपको इतना डीपली जाने की जरूरत नहीं है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, साइन ए की वैल्यू आ जाएगी root five minus one by two. ये इस क्वेश्चन का आंसर है जो कि आपके पास यहाँ पर सेकंड ऑप्शन में है root five minus one by two. तो जब आप पहली बार ये पेपर में क्वेश्चन देखते हैं तो पेपर के अंदर हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम इतना इतना लंबा करें, तो उस टाइम आपको थोड़ा सा देखती क्वेश्चन को सोचना चाहिए था कि इस क्वेश्चन को छोड़ देना चाहिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए। तो ये था हमारे पास दूसरा क्वेश्चन। अब चलते हैं अपने तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, कहता है three minus tan square A upon one minus three tan square A, ये अगर के के इक्वल है, where k is a real number, then इसकी वैल्यू आपसे पूछी है क्या होगी, इसकी वैल्यू आपसे पूछी है क्या होगी। चलो ये भी थोड़ा सा शायद लेंथ ही चला जाए, करके देखते हैं फिर इसके बारे में पता लगेगा। सबसे पहले तो इस कोसेक ए को मैंने अंदर मल्टीप्लाई किया ताकि मुझे चाहिए क्या, तो sine A into cosec A cancel हो गया, सिर्फ तीन बचा। फिर कोसेक ए को इससे मल्टीप्लाई किया तो साइन क्यूब की बजाय साइन स्क्वायर ए बच गया। लो भाई मुझे इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, ये मेरा मेन क्वेश्चन है, इसकी वैल्यू मुझे फाइंड करनी है। Three minus four sine square A, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो टेन स्क्वायर ए की वैल्यू यहाँ से निकाल लेते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई करके, बाकी बातें बाद में देखेंगे। तो जब मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो मुझे मिला three minus tan square A is equal to k minus three k tan square A. ये टेन स्क्वायर ए इधर आ गया और आके कॉमन आ गया, तो टेन स्क्वायर ए कॉमन लेने के बाद पीछे बचेगा थ्री के माइनस वन और इक्वल टू बचेगा के माइनस थ्री। और यहाँ से टेन स्क्वायर ए की वैल्यू जो आ रही है वो मेरे पास आ रही है k minus one upon three k minus one. ये टेन स्क्वायर की वैल्यू आ गई। मुझे जाना है अब साइन स्क्वायर तक, ये तो टेन स्क्वायर है, मुझे साइन स्क्वायर तक पहुंचना है। तो टेन से मैं किसकी ओर जा सकता हूँ, मैं सीकेंट की ओर जा सकता हूँ। तो टेन स्क्वायर ए को लिख लिया secant square A minus one, यहाँ से मैं सीकेंट स्क्वायर ए की वैल्यू फाइंड कर लेता हूँ।
तो सीकेंट स्क्वायर ए की वैल्यू मेरे पास आ रही है one plus k minus one upon three k minus one, और एलसीएम लेने पर ये कुछ ऐसा बनेगा three k minus one plus k minus one upon three k minus one. तो सीकेंट स्क्वायर ए की वैल्यू मेरे पास आ चुकी है four k minus two upon three k minus one. Secant square A की वैल्यू को मैं उल्टा कर दूंगा तो मेरे पास कोस स्क्वायर ए की वैल्यू आ जाएगी। तो कोस स्क्वायर ए की वैल्यू मेरे पास आ चुकी है three k minus one upon four k minus two, कुछ ऐसी आ गई। कोस स्क्वायर ए को मैं one minus sine square A लिख सकता हूँ, वन माइनस साइन स्क्वायर। एक बार चेक कर लेते हैं कहीं कुछ गलती ना हो गई हो। Three minus tan square A equal to k into में माइनस का थ्री के टेन स्क्वायर ए, ये इधर आएगा थ्री के टेन स्क्वायर ए माइनस का tan square A k minus three, ठीक बात है। यहाँ पर थ्री आना था, इस वन की जगह पर थ्री आना था, इस वन की जगह पर थ्री आना था, तो यहाँ पर वन की जगह आपके पास जो है वो थ्री आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर भी वन की जगह थ्री आएगा, यहाँ भी थ्री आएगा, यहाँ थोड़ा सा बदल जाएगा। तो ये के माइनस थ्री हो जाएगा, थ्री के माइनस वन के माइनस थ्री, तो फोर के माइनस फोर आ जाएगा, फोर के माइनस फोर, तो फोर के माइनस फोर, फोर के माइनस फोर, कुछ ऐसा हो गया। तो ये आ गया थ्री के minus one upon four k minus four. यहाँ से साइन स्क्वायर ए की वैल्यू आपके पास आ जाएगी, ये दूसरी साइड चला जाएगा, one minus three k minus one upon four k minus four, तो फोर के माइनस फोर एलसीएम आ गया और आपके पास बचेगा फोर के माइनस फोर माइनस का थ्री के प्लस वन। तो यहाँ से आप कह सकते हैं कि साइन स्क्वायर ए की जो आपके पास वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, k minus three upon four common आ गया के माइनस वन। ये आपके पास यहाँ पर साइन स्क्वायर ए की वैल्यू आ रही है, साइन स्क्वायर ए की। अब ये फोर चला गया उस साइड, दूसरी साइड, इस फोर को उठाकर दूसरी साइड ले जाओ, तो ये बन गया four sine square A is equal to k minus three upon k minus one. मुझे चाहिए three minus four sine square A, तो मैंने दोनों साइड पहले तो माइनस लगा दिया, माइनस लगा दिया, फिर मुझे यहाँ पर थ्री ऐड भी करना है, तो मैंने दोनों साइड तीन तीन ऐड कर दिया। और जब दोनों साइड तीन तीन ऐड करूंगा तो लेफ्ट साइड तो मेरे पास वही चीज़ बन गई जो मुझे चाहिए। राइट साइड क्या आया, के माइनस वन एलसीएम आया, ऊपर बचा माइनस का के प्लस का तीन प्लस का थ्री के माइनस का तीन, तो जो फाइनल मेरे पास रिजल्ट आ गया है ये आ गया है टू के अपॉन के माइनस वन। ये इस क्वेश्चन का आपके पास आंसर रहेगा, टू के अपॉन के माइनस वन इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा। लेकिन यहाँ पर मैं देखता हूँ कि टू के अपॉन के माइनस वन जो है ये मेरे पास तीन ऑप्शन में आ रहा है, इतनी मेहनत करने के बावजूद हमारा आंसर अभी तक पूरी तरह से ठीक नहीं है। अब हमें चेक करना है कि कंडीशन कौन सी कहीं में लागू हो रही है नहीं हो रही। तो इस कंडीशन के बारे में पता करते हैं रास्ते में कहाँ पर लगी है कंडीशन। ये स्क्वायर से कंडीशन शुरू हो गई है, ये स्क्वायर है यहाँ पर देखो, स्क्वायर स्क्वायर चलता जा रहा है। तो टेन स्क्वायर ए की वैल्यू मुझे पता रियल है, टेन की वैल्यू हमेशा रियल होती है, तो tan square A equal to ये आ गया। और अगर मैं स्क्वायर हटाऊंगा तो टेन ए की जो वैल्यू आएगी वो आएगी k minus three upon three k minus one, इस पूरे का रूट ऐसी आएगी। अब के की वैल्यू मैं क्या पुट करूं कि मुझे आंसर रियल मिल जाए, तो यहाँ पर इनक्वालिटी का कंसेप्ट है। अंडर रूट के अंदर मुझे पता है पॉजिटिव आना चाहिए, तो रूट के अंदर वाले को उठाकर मैं greater than equal to zero कर दूंगा। अब जो इनक्वालिटी का मैं कंसेप्ट लगा रहा हूं ये अपने इक्वेशन चैप्टर के अंदर पढ़ा करते हैं जब हम इक्वेशन और इनक्वालिटी करते हैं। और ये कंसेप्ट क्या है अच्छे से सुनेंगे। ये दो फैक्टर आपने देखा कि डिवाइड में पड़े हैं एक दूसरे के, चाहे डिवाइड में हो चाहे मल्टीप्लाई में हो, सेम कंसेप्ट होता है। चाहे डिवाइड में हो चाहे मल्टीप्लाई में हो, कंसेप्ट बिल्कुल सेम रहता है। अब अगर मैं ऊपर वाले को जीरो करता हूं तो के की वैल्यू तीन आती है, अगर मैं नीचे वाले को जीरो करता हूं तो के की वैल्यू वन बाय थ्री आती है। हम अल्टरनेट अल्टरनेट साइन लिया करते हैं, प्लस माइनस प्लस, इधर इन्फाइनाइट आता है इधर माइनस इन्फाइनाइट आता है। तो अब ग्रेटर देन जीरो है मतलब पॉजिटिव, तो पॉजिटिव वाले पोर्शन आपके आंसर हो जाएंगे, तो आपका आंसर तीन से बड़ा आएगा और एक बटा तीन से छोटा आएगा। तो आपका आंसर जो रहेगा वो वन बाय थ्री से तो छोटा रहेगा लेकिन थ्री से बड़ा रहेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। अब यहाँ पर इक्वल टू के साइन को थोड़ा सा मैं कंफर्म कर दूं कि यहाँ ऑप्शन में हमारे पास इक्वल टू का साइन नहीं है, इसके बारे में बात करते हैं। तो देखें, इस साइन ने अपॉन में बोल दिया कि साइन की वैल्यू के अपॉन में के माइनस वन आ रहा है। इसको देखकर पता लगा कि के की वैल्यू वन नहीं आ सकती, बाकी कुछ भी आए। और वन तो मेरे पास वैसे भी नहीं आ रही थी क्योंकि मेरा आंसर वन बाय थ्री से छोटा था और थ्री से बड़ा था। अब टेन को यहाँ पर दिक्कत है कि अपॉन में जीरो नहीं आनी चाहिए, अपॉन में जीरो नहीं आनी चाहिए, क्योंकि अपॉन में जीरो आ गया तो ये मेरे डोमेन में नहीं आएगा। के की वैल्यू में अपॉन में जीरो नहीं आना चाहिए। तो अपॉन वाले को जब इक्वल टू जीरो करूंगा तो के की वैल्यू आपके पास वन बाय थ्री आ रही है, मतलब के को मैं वन बाय थ्री नहीं रख सकता। ऐसा करने पर अपॉन में जीरो आ जाएगा, तो के की जगह पर वन बाय थ्री नहीं आ सकता, तो वन बाय थ्री के साथ इक्वल टू का साइन नहीं आएगा। अब अगर के की वैल्यू पर के के साथ इक्वल टू, यहाँ थ्री के साथ देख लेते हैं, थ्री के साथ इक्वल टू का साइन आएगा या नहीं आएगा। तो क्या के की वैल्यू थ्री के इक्वल आ सकती है? देख लो कहीं पर के को थ्री वैल्यू होने से कहीं दिक्कत तो नहीं है। पूरे क्वेश्चन के अंदर पुट करके देख लो, क्या कहीं पर के की वैल्यू थ्री आने पर कोई दिक्कत तो नहीं है। आप हर जगह के की वैल्यू थ्री पुट कर सकते हो, नीचे कहीं पर भी जीरो नहीं बन रहा, इसलिए के की वैल्यू तीन आने में कोई दिक्कत नहीं है कि थ्री के साथ आप इक्वल टू का साइन लगा सकते हैं, लेकिन वन बाय थ्री के साथ इक्वल टू का साइन नहीं लगाएंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपके पास जो रहेगा सी ऑप्शन रहेगा। यह भी बढ़िया क्वेश्चन था, थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन था।
लेकिन ये कर सकते थे क्वेश्चन, कोई खास बात नहीं थी इसके अंदर, आप ये क्वेश्चन पेपर के अंदर कर सकते थे। अगर आप बाकी थोड़ा सा और अगर आप ट्रिग्नोमेट्री को डिटेल से जानते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ऊपर नीचे आप अगर इसको टेन थ्री टेन ए से मल्टीप्लाई कर दें अगर ऊपर नीचे, तो ये टेन थ्री ए का फॉर्मूला बन जाता है। और ये three sine A minus four sine cube A, ये आपके पास साइन थ्री ए का फॉर्मूला होता है। लेकिन चलो ट्रिपल एंगल फॉर्मूले हमारे सिलेबस में नहीं है तो हम इसकी बात नहीं करेंगे। आप इस तरीके से बेसिक से आप इस क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हैं, लेकिन इनक्वालिटी का कंसेप्ट आपका जो है वो मजबूत होना चाहिए। तो तीन क्वेश्चन में से अभी तक दो क्वेश्चन अच्छे आ चुके हैं, एक क्वेश्चन बिल्कुल नकली था। चौथे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चौथा क्वेश्चन ये आपके लिए बिल्कुल नकली क्वेश्चन रहेगा। जब आप इसको रैशनलाइज करेंगे तो आपको ये मिल रहा है, जब अंडर रूट के अंदर वाले को रैशनलाइज करोगे, पूरे को सोल्व करोगे, तब भी आपको ये मिल रहा है। इसका मतलब पी क्यू आर बराबर है, पी क्यू आर आपस में बराबर है। और अगर पी क्यू आर आपस में बराबर हो गए तो पी का स्क्वायर क्यू और आर के प्रोडक्ट के बराबर होएगा ही, क्योंकि क्यू भी हमारा पी है, आर भी हमारा पी है, तो पी स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर, तो आपके दोनों स्टेटमेंट ठीक हो जाएंगे। अब पहले स्टेटमेंट को मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके बता देता हूँ। हमें दिया है one minus sine x upon one plus sine x, मैंने इसको रैशनलाइज कर लिया, one minus sine x upon one minus sine x. तो अब ऊपर देखेंगे वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर बन रहा है, जिसका रूट करने पर वन माइनस साइन एक्स आएगा। नीचे one minus sine square x जो कि कोस स्क्वायर एक्स होता है, और कोस स्क्वायर एक्स का रूट करने पर कोस एक्स आएगा। तो यहाँ से आपके पास सीधी क्यू की वैल्यू आ गई। और फिर जब इसको वन प्लस साइन एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे तब आप देखेंगे आपके पास आर आ जाएगा, क्योंकि आपके पास ऊपर कोस स्क्वायर एक्स बन जाएगा, कोस स्क्वायर से एक कोस कैंसिल हो जाएगा, तो कोस अपॉन में वन प्लस साइन आ जाएगा। तो यहाँ पर पी क्यू आर तीनों आपस में इक्वल है, तीनों एक ही बात है, तो इसलिए आपका आंसर हो जाएगा दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक है। यह था क्वेश्चन नंबर चार, बिल्कुल आसान क्वेश्चन, देखती करने वाला था, नकली क्वेश्चन था। पांचवा क्वेश्चन क्या कह रहा है, पांचवा क्वेश्चन, इन दोनों को सोल्व करना है, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा नहीं। चलो करते हैं शुरू। तो ये है cos A upon one minus tan A, tan A को मैंने साइन बाय कोस लिख दिया, तो cos A upon one minus sine A by cos A, और कोट ए को लिख दिया cos by sine one minus cos A by sine A. जब एलसीएम लिया तो कोस स्क्वायर ए ऊपर चला गया, अपॉन में आया cos A minus sine A. यहां जब एलसीएम लिया तो अपॉन में आया sine A minus cos A, और साइन ए ऊपर चला गया तो ऊपर जाकर साइन स्क्वायर ए बन गया। नीचे जब मैंने cos A minus sine A LCM लिया तो ये sine A minus cos A था, इसलिए बीच में माइनस आ जाएगा, cos square A minus sine square A आ गया।
ऊपर A square minus B square बन रहा है, नीचे ए माइनस बी बन रहा है, तो A square minus B square के फैक्टर कर देंगे A plus B into A minus B, तो माइनस वाला फैक्टर कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ प्लस वाला फैक्टर आपके पास बच जाएगा cos A plus sine A, और यही आपके पास इक्वल टू में दे रखा है, मतलब पहला स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक बात है। दूसरे स्टेटमेंट की बात करते हैं, one minus sine A minus cos A, इसका होल स्क्वायर है, इसको सोल्व करना है, क्या आएगा? तो मैंने वन माइनस साइन ए को ए मान लिया और ये कोस ए मेरा बी का काम कर रहा है, तो ए माइनस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दिया, जो कि मेरे पास हो गया A square plus B square minus two A B, तो two into one minus sine A into मेरे पास आ गया कोस ए। ये वन माइनस साइन ए का होल स्क्वायर को ओपन करते हैं तो कुछ ऐसा आएगा, plus sine square A plus cos square A, ये माइनस का टू, बाकी जो है वो सेम का सेम पड़ा ही है। Sine square A plus cos square A को मैंने वन कर दिया और वन और वन मिलकर टू हो गए, तो टू माइनस साइन ए, बाकी जो है वो सेम पड़ा ही है, one minus sine A into में कोस ए। यहाँ टू कॉमन लूंगा तो ब्रैकेट में बचेगा वन माइनस साइन ए, यहाँ माइनस, यहाँ टू कॉमन ऑलरेडी है ही, वन माइनस साइन ए भी पड़ा ही है, सिर्फ कोस ए बचा। अब दोनों में से, दोनों से two into one minus sine A common आ गया दोनों से, तो यहां पर तो वन बच गया, और इधर जब two minus sine A common लूंगा तो यहां सिर्फ कोस ए बच गया, और यही मेरे पास राइट साइड में दिया हुआ था पूरा, तो इसलिए सेकंड स्टेटमेंट भी यहाँ पर सही है। आपका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, दोनों स्टेटमेंट सही है। यह था क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर छह की ओर चलते हैं। छठा question, ABC J triangle right angle at B, B पर राइट एंगल है, बी एंगल आपके पास 90 डिग्री है, ठीक है, और बोला है A B ratio B C तीन रेशो चार है, ये बी है, ये सी है, ये ए है, A B ratio B C ये तीन रेशो चार है, तो ये पांच हो जाएगी पाइथागोरस से। हमें चाहिए साइन ए, ये ए एंगल है, इसका साइन, तो साइन ए की वैल्यू आपके पास आ जाएगी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस चार बटा पाँच। हमें चाहिए साइन बी, साइन नाइन्टी की वैल्यू वन होती है, साइन सी, साइन सी आ जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस तीन बटा में पाँच, और पाँच आपके पास एलसीएम आ गया, पाँच चार नौ और तीन बारह, बारह बटा में पाँच इस क्वेश्चन का आंसर है। ये आपके लिए बिल्कुल आसान क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन नंबर छः के बाद क्वेश्चन नंबर सात की ओर चलते हैं। सातवां क्वेश्चन क्या कहता है, कोसेक स्क्वायर सिक्सटी सेवन, क्या इसको मैं कोट स्क्वायर सिक्सटी सेवन लिख सकता हूँ? कोट स्क्वायर सिक्सटी सेवन, तो cosec square theta minus cot square theta ये वन होता है, सेम उसी तरीके से क्या मैं इसको टेन स्क्वायर सत्तावन डिग्री लिख सकता हूँ, और secant square theta minus tan square theta ये भी वन होता है, तो मुझे दो बार वन मिल गया और वन और वन इसका आंसर टू आ जाएगा। Cosec square sixty seven minus cot square sixty seven ये वन बना लेंगे, secant square fifty seven minus tan square fifty seven ये भी वन बना लेंगे। ये था हमारा सातवां क्वेश्चन। आठवें की ओर चलते हैं। आठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, there exist at least one value of x between zero to pi by two which satisfy this equation. इसको सेटिस्फाई करती है, एक वैल्यू तो ऐसी जरूर होगी। चलो मैं क्वाड्रेटिक वाला फॉर्मूला लगाता हूँ। तो माइनस का b प्लस माइनस रूट के अंदर b square minus four a c upon two a, कुछ ऐसा आ गया। ये बन गया two plus minus root eight हो गया, जिसको मैं टू रूट टू लिख सकता हूँ अपॉन टू। ये साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू आ रही है, टू कॉमन आकर कैंसिल हो गया, तो साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू हो गई one plus minus root two. अब माइनस का साइन तो आ नहीं सकता, अगर माइनस का साइन हो गया तो ओवरऑल वैल्यू नेगेटिव आ जाएगी और स्क्वायर कभी नेगेटिव होता नहीं है। प्लस के साइन के बारे में बात कर लेते हैं, और जब प्लस का साइन लाऊँगा तो वन प्लस रूट टू आ गया, और ये वैल्यू आपकी दो से बड़ी आ रही है ओवरऑल, और साइन की वैल्यू कभी एक से बड़ी हो नहीं सकती, इसका मतलब एक्स की कोई भी वैल्यू यहाँ पर एग्जिस्ट नहीं करेगी। उसने बोला है एटलीस्ट वन वैल्यू तो एग्जिस्ट करेगी करेगी, बिल्कुल गलत बात, पहला स्टेटमेंट आपका गलत है। दूसरा, साइन 1.5 रेडियन जो है क्या वो ग्रेटर देन होता है कोस 1.5 से? अब हमें पता है कि एक रेडियन के अंदर लगभग सत्तावन डिग्री के आसपास होता है, सत्तावन डिग्री सोलह मिनट बाईस सेकंड होते हैं। तो डेढ़ रेडियन में कितना हो जाएगा, इसको डेढ़ से मल्टीप्लाई कर दें, और 57 को जब आप डेढ़ से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो अगर 60 होता, 60 को डेढ़ से मल्टीप्लाई करने पर 90 बनता है, या 90 से थोड़ा कम बनेगा, मान लो 88 डिग्री के आसपास कुछ बनेगा। तो साइन 88 डिग्री बड़ा होता है या कोस 88 डिग्री बड़ा होता है? तो हमें पता है कि 45 डिग्री के बाद साइन बड़ा होता है, तो sine 88 degree is greater than cos 88 degree, बिल्कुल ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट आपका सही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ओनली टू हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। 45 डिग्री के बाद साइन बड़ा होता है, कोस छोटा होता है। क्वेश्चन नंबर आठ के बाद क्वेश्चन नंबर नौ की ओर चलते हैं। नौवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, sine x plus cos x की वैल्यू सी है और हमें इसकी वैल्यू पूछी गई है क्या होगी। पहले तो मैं दोनों साइड होल स्क्वायर करता हूँ, तो sine square x plus cos square x जो कि वन होता है, फिर आ गया sine x into cos x, two sine x into cos x, two sine x into cos x, इसकी वैल्यू मेरे पास है सी स्क्वायर, कुछ ऐसा। मैंने दोनों साइड होल स्क्वायर किया और sine square plus cos square को वन पुट कर दिया, ठीक बात है। यहां से मैंने two sine x cos x की वैल्यू एक बार निकाल ली जो कि सी स्क्वायर माइनस वन आ रही है, और इस टू को भी यहाँ से हटाकर अपॉन में ले गया। लेकिन मुझे sine x minus cos x नहीं चाहिए, मुझे पावर छः छः चाहिए। पावर छः तक पहुंचने के लिए मैं एक बार पावर टू की हेल्प लेता हूँ। मैं जानता हूँ sine square x plus cos square x one होता है, दोनों साइड होल क्यूब कर दिया, दोनों साइड होल क्यूब कर दिया। तो ए प्लस बी का होल क्यूब बोलता है, ए प्लस बी का whole cube, a cube plus b cube plus three a b into a plus b. ये मैंने a cube plus b cube का फॉर्मूला लगा दिया, इक्वल टू में वन है। Sine square plus cos square x ये वन होता है, इसको हम छोड़ ही देंगे। अब साइन की power six x plus cos की पावर सिक्स एक्स, इसकी वैल्यू मुझे चाहिए। अब sine x into cos x की वैल्यू ये होती है, ये मैं यहाँ पर काम में लाऊँगा, तो ये थ्री इंटू आपके पास sine x into cos x का होल स्क्वायर है और sine x into cos x की वैल्यू वहाँ से मैं लेकर आ रहा हूँ c square minus one by two, और इस पूरे का ये पड़ा है होल स्क्वायर और इक्वल टू में आपके पास वन है। अब इस पूरे की वैल्यू निकालनी है तो इसको दूसरी साइड ले जाते हैं और सोल्व कर लेते हैं, आंसर आ जाएगा। तो one minus three c square minus one whole square को ओपन करेंगे, सी की power four minus two c square plus one upon two का स्क्वायर फोर आ जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करना है, फोर एलसीएम आया तो फोर माइनस थ्री सी की power four plus six c square minus three, तो सिक्स सी स्क्वायर आएगा और फोर में से थ्री को माइनस करेंगे तो वन आ जाएगा। One plus six c square minus three c की पावर फोर अपॉन फोर, ये इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। अब ये किसमें है, यहाँ दोनों प्लस दे रखे हैं, यहाँ दोनों प्लस दे रखे हैं, अपॉन में सोलह दे रखा है। बी ऑप्शन आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, सेकंड ऑप्शन। ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ के बाद क्वेश्चन नंबर दस की ओर चलते हैं। टेंथ क्वेश्चन क्या कहता है, एक बार टोटल क्वेश्चन देख लें कितने हैं। ये दसवां है, ये ग्यारहवां है, ये बारहवां है, तेरह, काफ़ी क्वेश्चन आए, वेरी गुड। अभी चार पांच क्वेश्चन और है। कह रहा है there exist no value of x such that कुछ ऐसा, कहता है ये कभी x की कोई वैल्यू ऐसे एग्जिस्ट कर ही नहीं सकती। वो ये बात बोल रहा है कि x की वैल्यू इस तरीके से एग्जिस्ट नहीं कर सकती। चलो चेक कर लेते हैं। मैंने दोनों साइड रेसिप्रोकल कर दिया, चेक कर लेते हैं एग्जिस्ट करता है नहीं करता। दोनों साइड मैंने इस तरीके से रेसिप्रोकल कर लिया, ठीक बात है। वन माइनस साइन एक्स और इसको रैशनलाइज भी कर लिया, ये लो ऊपर बना four minus two root three और नीचे मेरे पास बन रहा है सोलह माइनस चार तीन बारह। तो वन माइनस साइन एक्स की वैल्यू मेरे पास आ रही है four minus two root three upon four आ रही है। ये साइन एक्स को उधर ले गया, वन को इधर ले आया, तो साइन एक्स की वैल्यू आ रही है, साइन एक्स की value one minus four minus two root three by four, और जब फोर में एलसीएम लेता हूँ तो four minus four plus two root three, ये आ गया टू रूट थ्री अपॉन में फोर, टू से इसको कैंसिल किया दो बार तो रूट थ्री बाई टू आ गया। साइन एक्स की value root three by two होगी, तो एक्स की वैल्यू मेरे पास जो है वो सिक्सटी डिग्री आ रही है। तो ठीक है भाई, एक्स की वैल्यू सिक्सटी डिग्री जो है वो सेटिस्फाई कर रही है। उसने बोला there is no value of x, x की तो कोई वैल्यू नहीं आएगी, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो गया। हमारे पास एक्स की एक वैल्यू आ गई है, पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है साइन एक्स जो है वो इक्वल टू है थ्री की पावर साइन स्क्वायर एक्स के। तो हमें पता है कि थ्री की पावर नेगेटिव पॉजिटिव जो मर्जी कर दो, आपको आंसर जो होता है वो वन से बड़ा ही मिलता है। तो लेफ्ट साइड जो है ये वन या वन से छोटी है, राइट साइड जो है वो वन या वन से बड़ी है, क्योंकि थ्री की पावर में जो मर्जी कर दो आपको आंसर वन या वन से बड़ा ही मिलता है। अब बीच में आ गया इक्वल टू का साइन, लेफ्ट साइड हमेशा वन से छोटी है, राइट साइड हमेशा वन से बड़ी है, पर दोनों वैल्यू वन हो सकती है। चेक कर लेता हूँ क्या वन वन दोनों इकट्ठी हो सकती है। लेफ्ट साइड को वन होने के लिए एक्स को नब्बे डिग्री होना पड़ेगा, लेकिन जैसे ही एक्स को मैं नब्बे डिग्री रखता हूँ राइट साइड में थ्री की पावर वन बन जाएगा जो कि थ्री होता है, तो नाइन्टी डिग्री भी इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा। मतलब लेफ्ट साइड हमेशा एक या एक से छोटी रहेगी, राइट साइड हमेशा एक या एक से बड़ी रहेगी। जब लेफ्ट वाली साइड वन होती है तब राइट वाली साइड वन नहीं होती, और जब राइट वाली साइड को वन करने की कोशिश करोगे उस टाइम पर लेफ्ट वाली साइड वन नहीं होती, तो इसलिए दोनों कभी इक्वल हो ही नहीं सकते। उसने बोला does not hold any value, good for any real value, बिल्कुल ठीक बात है। तो सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, आपका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन हो जाएगा। यह था दसवां क्वेश्चन। ग्यारहवां question complementary of six eighty degree पूछा है। एटी डिग्री कॉम्प्लीमेंट्री दस डिग्री होता है, पर जिसको आप रेडियन में अगर बदलेंगे तो पाई बटा में अठारह आएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह के बाद क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है, in triangle ABC is inscribed in a circle. एक ट्रायंगल एबीसी है जो एक सर्कल के अंदर है। चलो पहले सर्कल बना लेते हैं। Triangle ABC is inscribed in a circle if sum of square of sides of a triangle is equal to the twice of square of the diameter. ये क्या कह रहा है, if sum of square of sides, if sum of square of sides of triangle is equal to the twice the square of diameter. चलो सोचते हैं कुछ। ये एंगल ए है, ये एंगल बी है, ये एंगल सी है, ठीक बात है। अब उसने बोला है कि रेडियस को काम में लेना भी मुझे, रेडियस को, रेडियस को एंगल ए के सामने वाली साइड स्मॉल ए होती है, एंगल बी के सामने वाली साइड स्मॉल बी होती है, एंगल सी के सामने वाली साइड स्मॉल सी होती है। If sum of square of sides of a triangle A square plus B square plus C square is equal to twice of the square of the diameter, diameter इसका टू आर हो जाएगा, टू आर, तो टू आर का स्क्वायर हो जाएगा।
तो यहाँ से मैंने बोला कि A square plus B square plus C square जो आ रहा है वो इक्वल टू हमें आ रहा है एट आर स्क्वायर के इक्वल आ रहा है, ओके है। अब क्वेश्चन में पूछा गया है कि sine square A plus sine square B plus sine square C ये किसके बराबर होगा, मतलब एंगल को रिलेट करना है अब साइड से, तो मुझे लग रहा है कि मुझे साइन फॉर्मूले की ओर जाना पड़ेगा। साइन फॉर्मूला होता है sine A upon A is equal to sine B upon B is equal to sine C upon C, और इसके इक्वल टू मैंने कुछ कांस्टेंट के मान लिया, यहां से आप कह सकते हैं के। तो साइन ए की वैल्यू आ गई ए के, साइन ए की वैल्यू आ गई ए के, साइन बी की वैल्यू आ गई बी के, साइन सी की वैल्यू आ गई सी के। मुझे चाहिए sine square A plus sine square B plus sine square C, value put कर दी तो ये बन जाएगा A square K square plus B square K square plus C square K square, और यहां से A square B square C square मैंने कॉमन लिया तो पीछे मेरे पास बाहर के स्क्वायर कॉमन आ गया, और ए स्क्वायर बी स्क्वायर की वैल्यू मैंने एट आर स्क्वायर पुट कर दी तो ये बन गया eight R square K square आ गया, eight R square K square. अब मुझे इसकी रेडियस फाइंड करनी है, रेडियस। तो सरकम सर्कल की रेडियस का हमारे पास फॉर्मूला होता है R is equal to A B C by में फोर इंटू डेल्टा। ये रेडियस का फॉर्मूला होता है सरकम सर्कल के। मैं इसको यहां पर काम में लेना चाहूंगा तो A B C upon four delta कुछ ऐसा होता है, ए बी सी अपॉन में फोर डेल्टा। तो क्या इसको यहां पर काम में लेने का फायदा है, कुछ बनेगी बात? ए बी सी अपॉन में फोर डेल्टा, ए बी सी ये सरकम सर्कल है, आर हो जाएगा ए बी सी अपॉन में फोर डेल्टा। फिलहाल मेरे पास के भी एक वेरिएबल चल रहा है, उसको भी उड़ाना है, रेडियस आर भी मैंने अपनी मर्जी से मानी है, उसको भी उड़ाना है, और आर और के आपस में कैंसिल होके कोई एक नंबर आंसर आएगा। क्वेश्चन वाला हमें ये बात का हिंट दे रहा है कि आर और के को आपस में कैंसिल करें। डेल्टा होता है इस ट्रायंगल का एरिया, इस ट्रायंगल का एरिया। क्या मुझे हीरो वाले फॉर्मूले की ओर जाना पड़ेगा? अगर मैं हीरो वाले फॉर्मूले की ओर जाता हूं तो मैं ज़्यादा लेंथ ही ले जाऊंगा इसको। ए बी सी बाय में four delta, A B C by four delta, eight R square K square, sine A हो गया, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, है तो बस यही आर और के को आपस में ख़त्म करना है, आर और के को। अगर मैं आर की वैल्यू यहाँ से निकाल कर लेके भी आता हूँ तो ये दिक्कत वाली बात है। चलो एरिया का कोई फॉर्मूला लगा के देखते हैं। तो R is equal to A B C upon four into area. Area का मेरे पास फॉर्मूला होता है, मान लो ये एंगल ले लिया मैंने ये, तो एरिया का फॉर्मूला था half A B sine theta, पास पास वाली साइड है बी सी और बीच वाले एंगल का साइन, तो ये आ गया साइन ए, कुछ ऐसा। तो बी सी से बी सी कट गया, दो से इसको काट दिया दो बार, तो आर की वैल्यू आ गई मेरे पास A upon two sine A आ गई। और साइन ए को मैंने ए के माना हुआ है, तो साइन ए की जगह ए के पुट कर दो, तो R is equal to A upon two into A K, A से ए कैंसिल हो गया, आर की वैल्यू आ गई वन अपॉन टू के, ये आर की वैल्यू उठाकर यहाँ पुट कर दी, तो ये हो जाएगा one upon four K square into K square, K square से के स्केयर कैंसिल हो गया, आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर टू आ गया। फर्स्ट ऑप्शन ही आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर है। तो साइन फॉर्मूला यहाँ पर हमारे काम आया है। साइन फॉर्मूले के अलावा सरकम सर्कल का, सरकम सर्कल की रेडियस निकालने वाला फॉर्मूला भी हमारे पास काम में आया है, और उसके बाद ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला भी यहाँ पर काम में आया है। तो ये कुल मिलाकर बढ़िया क्वेश्चन था। तो 2015 का फर्स्ट पेपर जो है मुझे लग रहा है कि बहुत बढ़िया टाइप का पेपर था। बाकी अभी तक जितने भी क्वेश्चन पेपर सोल्व करे हैं सारे नकली थे। इस इस पेपर में मैं कह सकता हूँ कि कुछ क्वेश्चन बढ़िया आए हैं, मानना पड़ेगा। उसके बाद ये जो जब पेपर पूरा हो जाएगा फिर देखें कितने क्वेश्चन करने वाले थे और कितने क्वेश्चन आप छोड़ सकते थे। एक बार आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर चलते हैं। कहता है साढ़े आठ बजे आवर हैंड और मिनट हैंड के बीच का एंगल क्या होगा? तो फॉर्मूला होता है हाफ इंटू मोड के अंदर eleven M minus sixty H, तो हाफ इंटू एम की जगह मिनट पुट कर देंगे थर्टी, तो तीन सौ तीस हो गया। एच की जगह आठ पुट कर देंगे, आठ छः अड़तालीस, चार सौ अस्सी, तो ये बन गया डेढ़ सौ बटा दो, और डेढ़ सौ में दो का डिवाइड करेंगे पिचहत्तर आ जाएगा। बी ऑप्शन इसका आंसर है। ये था क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कहता है? कहता है person goes to market between four P M and five P M, when he come back they find that the hour hand और मिनट हैंड जो है वो आपस में बदले हुए हैं। चलो ठीक बात है। कोई बंदा चार बजे से लेकर पाँच बजे के बीच में घर से निकलता है, चार बजे से पाँच बजे के बीच में, और वो देखता है कि इस तरीके से ये घंटे वाली सुई थी और दूसरी ये मिनट वाली सुई थी, ये आपके पास मिनट वाली सुई थी। लेकिन जब वो आके देखता है तो वो देखता है कि दोनों सुइयों ने अपनी जगह जो है वो बदली हुई है। मतलब ये हो गया कि जो घंटे वाली सुई है, मिनट वाली सुई है, वो पूरा चक्कर लगाकर यहाँ पहुँच गई और घंटे वाली सुई जो है वो यहाँ से यहाँ पहुँच गई, क्योंकि क्लॉकवाइज ही चलेगी दोनों। मैंने मान लिया कि वो बंदा घर से निकलने के बाद एम मिनट बाद वापस आया, एम मिनट बाद वापस आया, एम मिनट बाद, तो इतने मिनट में मिनट वाली सुई कितना एंगल चल जाएगी? एक मिनट में मिनट वाली सुई छह डिग्री एंगल चलती है, तो एम मिनट के अंदर मिनट वाली सुई ये पूरा कितना एंगल घूमेगी? तो ये पूरा एंगल आपके पास आ जाएगा सिक्स एम आ जाएगा।
छः से मल्टीप्लाई हो जाएगा, सिक्स एम डिग्री आपके पास ये एंगल आ जाएगा। अब एक मिनट में घंटे वाली सुई आधा डिग्री एंगल चलती है, तो एम मिनट के अंदर घंटे वाली सुई जो है, ये जो आपको छोटा सा एंगल दिख रहा है, ये एम बाई टू डिग्री हो जाएगा, क्योंकि एक मिनट के अंदर घंटे वाली सुई जो है आधा डिग्री एंगल चलती है। अब बाहर वाला एंगल और अंदर वाला एंगल टोटल आपके पास कंप्लीट एंगल 360 होता है, तो दोनों एंगल के सम को 360 के बराबर पुट कर दें, 360 डिग्री के बराबर, तो ये आपके पास आ जाएगा तेरह एम बटा में दो बराबर आ गया 360। एम की वैल्यू आ गई 720 बटा में तेरह, और 720 में तेरह का डिवाइड करेंगे, तेरह इंटू पाँच पचपन, तेरह इंटू पाँच पैंसठ, बचा सात जीरो, फिर तेरह इंटू पाँच पैंसठ बचा पाँच जीरो, तेरह इंटू तीन उनचालीस बचा एक सौ दस, और तेरह इंटू आठ एक सौ चार, तो पचपन पॉइंट अठतीस मिनट इस क्वेश्चन का आंसर है। तो जब बंदा चाहे चार बजे से पाँच बजे के बीच में वापस जाए, चाहे पाँच से छः जाए, चाहे छः से सात जाए, जब मर्जी जाए, आपका आंसर यही आएगा हमेशा 55.38 मिनट ही आएगा। इस क्वेश्चन का आंसर यही रहेगा। यह था क्वेश्चन नंबर चौदह, और इसी के साथ ही क्वेश्चन नंबर चौदह के साथ ही आपके 2015 के फर्स्ट पेपर के सभी क्वेश्चन हो चुके हैं। इन चौदह क्वेश्चनों की अगर मैं बात करूं तो देखते हैं कितने क्वेश्चन आपके लिए करने वाले थे पेपर में। ये पहला क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, एक क्वेश्चन, इसको चलो एक बार छोड़ देते हैं, इसको भी थोड़ा छोड़ते हैं। ये दो क्वेश्चन, ये तीसरा क्वेश्चन भी हो सकता था, ये चौथा क्वेश्चन, ये पांचवा क्वेश्चन, ये देखने में तो आसानी है, कोई ऐसी बात है नहीं, करने वाले कर लेते, लेकिन चलो इसको एक बार छोड़ते हैं पाँच। ये भी थोड़ा सा कैलकुलेशन वाला है, ये क्वेश्चन करने वाला कर सकते थे। छः क्वेश्चन, सातवां आसान है, ये आठवां क्वेश्चन आप छोड़ सकते थे, ये आठवां हो जाता, और ये आपके पास नौवां क्वेश्चन, ये भी आपको ट्राई करना चाहिए। तो यहाँ पर इस पेपर में मैं ज़रूर बोलूँगा कि चौदह में से आप लगभग आठ नौ क्वेश्चन करने चाहिए थे आपको, लेकिन इसके अलावा जितने पेपर मैंने जितने भी सोल्व किए हैं या फिर पेपर आए हैं पेपर में, तो आप देखेंगे कि लगभग इक्का दुक्का क्वेश्चन ही है जो आपको थोड़ा कभी अजीब लग सकता है, सारे क्वेश्चन होने वाले होते हैं, लेकिन ये 2015 का फर्स्ट पेपर बढ़िया था। चलो थैंक यू सभी को, जय हिंद। उम्मीद है आपको समझ आया होगा।